तो यार हाय अगेन। तो इस वीडियो में हम लोग करेंगे Pick Toys, है ना। तो ये क्वेश्चन मेरे किसी दोस्त की एक कंपनी में आया था, मतलब जब वो इंटरव्यू में बैठा था, है ना। मुझे कंपनी का नाम याद नहीं है कि कौन सी कंपनी में था, पर मेरे को क्वेश्चन याद है क्योंकि मैंने सॉल्व करके दिया था उसको। तो यार फ्लो क्या रहने वाला है वो देखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे प्रॉब्लम स्टेटमेंट, इनपुट और आउटपुट हमेशा की तरह। फिर हम लोग इसको आइडेंटिफाई करेंगे कि ये कैसे सॉल्व होगा sliding window से, sliding window लगेगी भी इस पर या फिर नहीं। और फिर हम लोग इसको रिड्यूस करेंगे into something that we have already solved, है ना। तो सिंपल तीन स्टेप होने वाले हैं। काफ़ी मतलब इजी वीडियो लगेगा तुम्हें अभी ये मे बी, पर जब ये इंटरव्यू में आता है ना यार, तो हम लोगों के दिमाग में नहीं आता कि इसमें sliding window लगेगा कैसे, है ना। तो पहले तो हम लोग sliding window को एकदम इग्नोर करके पूरी श्रद्धा के साथ इसका प्रॉब्लम स्टेटमेंट समझेंगे, ठीक है। पहले अभी sliding window दिमाग से निकाल दो, इसका प्रॉब्लम स्टेटमेंट समझने की कोशिश करो। तो इसका प्रॉब्लम स्टेटमेंट देख लेते हैं, है ना। अब अभी तक जितने भी हम लोगों ने प्रॉब्लम स्टेटमेंट देखे उसमें क्या था, सीधे सीधे दे रखा था हम लोगों को कि यार गिवन है एरे ऐसा, और हम लोगों को क्या निकालना है कि k unique कैरेक्टर निकालना है, या फिर गिवन है नंबर के, हम लोग को k unique कैरेक्टर निकालना है और longest substring निकालनी है, लॉन्गेस्ट subarray निकालना है। मतलब हम लोग को पार्टिकुलरली में मतलब इन स्पेसिफिकली दे रखा होता था कि एरे दे रखा है, के दे रखा है, पर इसके प्रॉब्लम स्टेटमेंट में ऐसा कुछ भी नहीं है। अब इसके प्रॉब्लम स्टेटमेंट में क्या है, एक स्टोरी टाइप दे रखी है, अब उसको हमको समझना है। तो अभी इस पर ध्यान देते हैं कि इसका प्रॉब्लम स्टेटमेंट है क्या, sliding window वगैरह सब भूल जाओ, तो देख लेते हैं। तो इसके प्रॉब्लम स्टेटमेंट में एक बंदा है जॉन। अब ये बंदा अपनी मम्मी के साथ मॉल में जाता है, ये है मॉल। अब जब ये मॉल में जाता है तो इसको यहाँ पर घूम रहा होता है बढ़िया, इसको यहाँ पर रखे हुए टॉयज़ दिखते हैं, बहुत सारे टॉयज़ दिखते हैं, ठीक है। लाइन से एक पूरी रैक है जिसमें टॉयज़ रखे हुए हैं। तो ये अपनी मम्मी को बोलता है कि मम्मी मम्मी मेरे को टॉयज़ चाहिए, है ना। तो इसकी मम्मी बोलती है कि ठीक है तेरे को खिलौना चाहिए, मैं देगी तेरे को खिलौना। पर मम्मी इसकी दो कंडीशन रख देती हैं। तो पहली कंडीशन इसकी मम्मी बोलती है कि तेरे को लाइन से उठाना है, मतलब क्या है कि यहाँ पर ये रैक है तो तू ऐसा नहीं कर सकता कि एक खिलौना यहाँ से उठा लिया और एक खिलौना यहाँ से जाके उठा लिया, क्योंकि ये जो बंदा है ना ये बहुत टाइम लगा देगा, यहाँ जाके चूज़ करेगा, फिर यहाँ जाके चूज़ करेगा, फिर कहीं और जाके चूज़ करेगा। तो इसकी मम्मी ने बोला तो लाइन से उठा, ठीक है, तो लाइन से तू खिलौने उठाएगा। तो इसने बोला बढ़िया है, मैं तो पूरी लाइन उठा लूँगा। पर इसकी मम्मी ने सेकंड कंडीशन रख दी। तो इसकी मम्मी ने बोला कि तू दो टाइप के खिलौने उठा सकता है, है ना। दो टाइप के खिलौने मतलब क्या है, जैसे एक टाइप का खिलौना तूने कुछ ऐसा चूज़ किया और दूसरा टाइप का खिलौना कुछ ऐसा चूज़ किया, है ना। अब इसकी क्वांटिटी कितनी भी हो सकती है, तो ये एक टाइप का खिलौना कितने सारे ले सके उतने सारे ले ले, कोई मतलब नहीं है। और दूसरे टाइप का खिलौना भी जितने मर्जी ले सके उतने मर्जी ले ले।
पर एट द मोमेंट तेरे बैग के अंदर, अगर तू अपना बैग है, ये नैपसैक वाला बैग है ना, तो ये वाला बैग जो है, इस बैग के अंदर तो तेरे खिलौना अगर मैं देखूँ, मान लो इसने कुछ अपने बैग में खिलौने डाले, किसी भी मोमेंट में बहुत सारे खिलौने भर लिए, जब भी मैं ये खिलौने निकालूँ तो मैं इसको कैटेगराइज करूँ, ये अच्छा ये खिलौना तो इस टाइप का है, ये खिलौना इस टाइप का है, ये खिलौना तो दूसरे टाइप का है, तो वो टाइप जो है वो मैक्सिमम दो से ज़्यादा कभी नहीं होने चाहिए। आ रही बात समझ में? मतलब क्या है कि तू कुछ भी ले ले, मान ले एक कार ले ली, ठीक है, कार की क्वांटिटी कितनी भी ले सकता है, तो कार एक टाइप काउंट हो जाएगी। सेकंड तूने कुछ और ले लिया, लेट से तूने आ, कुछ एनिमल ले लिया, है ना, कुछ एनिमल ले लिया, तो वो सेकंड टाइप का खिलौना हो जाएगा। तो मैक्सिमम तू दो टाइप के खिलौने ले सकता है, तो उनकी क्वांटिटी जितनी मर्जी लेना चाहे उतनी मर्जी ले ले। तो मेरे ख्याल से तुम्हारे समझ में आ गया होगा मम्मी जी ने क्या दो कंडीशन रखी। पहला बोला कि देखो ये रैक है, इस रैक में लाइन से लेना है, ऐसा नहीं है कि तू यहाँ से सेलेक्टिवली पिक नहीं कर सकता, एक यहाँ से ले लिया, एक यहाँ से ले लिया। अगर तूने यहाँ से लेना शुरू करा है तो तू लाइन से यहाँ तक लेगा। आ रही बात समझ में? जहाँ तक भी देखो खिलौने लेने हैं वहाँ तक ही ले, पर तू लाइन से लेगा, बीच में एक खिलौना छोड़ के दूसरा खिलौना स्किप नहीं कर सकता, ठीक है। और दूसरी कंडीशन क्या बोली, तू मैक्सिमम दो टाइप के खिलौने ले सकता है। आ रही बात समझ में? तो आई होप प्रॉब्लम स्टेटमेंट तो क्लियर है। अब इसको देखते हैं कि ये तो हो गई, हम लोगों ने इंग्लिश में बात करी कि भाई क्या प्रॉब्लम है और क्या करना है। अब अब पूछा क्या है वो भी देख लेते हैं। आउटपुट में पूछा क्या है, बेसिकली अब ये बच्चा है जॉन, है ना, इसको सबसे ज़्यादा खिलौने चाहिए, राइट। अब इसकी मम्मी ने रिस्ट्रिक्ट कर दिया इसको कि ये केवल दो टाइप के खिलौने ले सकता है। तो ये क्या करेगा, ये तो ये चाहता है ना कि मैं मैक्सिमम नंबर ऑफ टॉयज़ ले लूँ, तो ये क्या करेगा, वो दो टाइप के खिलौने मैक्सिमम करने की कोशिश करेगा, राइट। तो हमको क्या चाहिए कि हमें कुछ ऐसा चाहिए कि ये दोनों कंडीशन का रिस्पेक्ट करते हुए, इन दोनों कंडीशन की रिस्पेक्ट करते हुए हमें जॉन को मैक्सिमम खिलौने दिलाने हैं। आ रही बात समझ में? तो आउटपुट में हम लोग को देना है नंबर ऑफ टॉयज़ जो कि मैक्सिमम होने चाहिए जॉन के लिए। आई होप ये प्रॉब्लम स्टेटमेंट तो क्लियर है। अब ये तो हो गया कि हम लोगों ने इंग्लिश में बात करी थी कि भाई क्या प्रॉब्लम है। अब इसको कैसे रिप्रेजेंट कैसे करेंगे, इनपुट में क्या दे रखा होगा और आउटपुट में हम लोगों को क्या देना है वो डिस्कस करते हैं।
और इससे पहले कि हम लोग इनपुट आउटपुट पे आएँ, अगर तुमको और प्रैक्टिस करनी है और फ्री प्रैक्टिस करनी है तो यहाँ पर अनअकैडमी की कुछ Free Classes हैं, काफ़ी Free Classes हैं। मैं इसमें से एक चूज़ कर लेता हूँ। लेट्स से हम लोग चूज़ करते हैं ये वाली introduction to stack and queues. And इसमें जब तुम आओगे तो तुम वॉच नाउ पे क्लिक करो और फिर अपना मोबाइल नंबर से इसको रजिस्टर करना पड़ेगा। अगर तुम्हारा पहले से रजिस्टर है बहुत बढ़िया बात है, नहीं तो ज्वाइन करो, अकाउंट बनाओ। अकाउंट बनाना सिंपल है, मोबाइल नंबर डालो, है ना, ओटीपी वगैरह डालो, नाम डालो, ईमेल एड्रेस वगैरह और अपना स्टेट ऑफ रेसिडेंस वगैरह सेलेक्ट कर लो और सबमिट पे क्लिक कर दो। सबमिट पे क्लिक करोगे उसके बाद तुम्हें अपनी ईमेल आईडी वेरीफाई करनी पड़ेगी। सिंपल प्रोसेस है यार, कहीं पर भी अपन साइन अप करते हैं तो ये सारा काम तो करना ही पड़ता है। तो ईमेल एड्रेस डाल दो, वेरीफाई कर दो।
अब एक बार और वॉच नाउ पे क्लिक करो और इसमें मेरा इनवाइट कोड डालो aditya dot Verma dot N I T B. अब इस पर अनलॉक पे क्लिक कर दो, सिंपल तुम्हारा फ्री प्लान अनलॉक हो चुका है और अब तुम वॉच नाउ पे क्लिक करोगे तो तुम्हारे पास ये वीडियो शुरू हो जाएगा।
और तुम्हारा Free Classes से अगर मन नहीं भरे तो अनअकैडमी के बैचेस देख सकते हो जाके। अभी ये लोग 2021 में एक न्यू बैचेस शुरू कर रहे हैं, CONQUEST 2021, है ना। C++ के लिए अलग है, JAVA एंड PYTHON के लिए अलग अलग है। इसको देखोगे जाके तो तुम इस कोर्स का पूरा शेड्यूल देख सकते हो, है ना। और कौन कौन से टॉपिक कवर है, बिगनर में कौन कौन से टॉपिक्स हैं, इंटरमीडिएट में कौन कौन से टॉपिक्स हैं, एडवांस में कौन कौन से टॉपिक्स हैं। जैसे कि ये इंटरमीडिएट में ग्रीडी पढ़ा रहे हैं, सॉर्टिंग पढ़ा रहे हैं, dynamic programming एंड रिकर्सन पढ़ा रहे हैं, तो ये सारे टॉपिक्स तुम्हारे कवर हो जाएंगे, राइट। तो ये काफ़ी वेल स्ट्रक्चर्ड कोर्स है और जो लोग पढ़ा रहे हैं, जो लोग एजुकेटर लोग हैं, वो लोग काफ़ी हाईली स्किल्ड हैं और काफ़ी अच्छा पढ़ाते हैं, तो जाके चेक कर लेना। अगर Free Classes से मन नहीं भरे तो ये कोर्स देख लेना। 2021 को वेल प्लान कर सकते हो, है ना, एकदम अच्छे से coding लर्न करो। और फ़ायदे क्या क्या हैं, स्ट्रक्चर्ड लर्निंग है, लाइव क्लासेस होंगे, डाउट सपोर्ट भी होगा, राइट। और उसके साथ साथ तुम्हें ये कोर्स एफ का सर्टिफिकेट भी मिलेगा अगर तुमने सिक्स प्लस मंथ का सब्सक्रिप्शन लिया तो। तो यार बेसिकली इन लोगों ने पूरा वेल प्लान करके रखा है, एकदम पूरा 2021 पूरा प्लान कर रखा है। तुम यहाँ पर देख सकते हो वीक वन में कौन कौन से टॉपिक पढ़ाए जाएंगे, वीक टू से टेन, ऐसे पूरे ईयर का प्लान है। तो हर एक टॉपिक को तुम देख सकते हो, कोई भी टॉपिक नहीं छोड़ा है इन लोगों ने। हम लोग इजी से स्टार्ट करेंगे और पूरा एडवांस तक हम लोग कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग सीखेंगे इस कोर्स से। तो यार काफ़ी बढ़िया कोर्स है मेरे ओपिनियन में, तो, तो जाके चेक कर लेना। और हाँ, मेरा कोड यूज़ करोगे तो इस पर भी टेन परसेंट तुमको ऑफ मिलेगा। चलो फिर बैक टू प्रॉब्लम। तो यार देख लेते हैं इनपुट आउटपुट कैसा होगा। इनपुट, तो भाई इनपुट में हम लोगों को एक स्ट्रिंग दे रखी होगी, ठीक है, इसके अंदर कुछ लेटर्स होंगे। तो एक स्ट्रिंग ले लेते हैं A B A C C A B. तो ये एक स्ट्रिंग है और इसके अंदर कुछ लेटर्स होंगे। अब मतलब क्या है इस लेटर्स का, ये हर एक लेटर एक टाइप ऑफ टॉय बता रहा है। मतलब ए क्या है, वन टाइप ऑफ टॉय है, टाइप ऑफ, अरे क्या लिख रहा हूँ मैं, टाइप ऑफ टॉय। बी क्या है, एक और टाइप ऑफ टॉय है। अब ए फिर से आ गया, मतलब ये कौन सा टॉय है जो यहाँ पर आया था वो सेम टाइप ऑफ टॉय है। मान लो अगर ए कार है और बी एलिफेंट है, है ना, एलिफेंट वाला टॉय मैंने तो नहीं देखा पर चलो मान लेते हैं। अब तो ये क्या, ये एरे क्या हो जाएगा, बेसिकली ये एरे हो जाएगा, कार है, उसके बाद फिर एलिफेंट है, फिर दोबारा से कार है, और सी मान लो कुछ और है, हेलीकॉप्टर है, तो हेलीकॉप्टर, हेलीकॉप्टर, और फिर से ए क्या था, कार, तो ये कार, और बी क्या था, एलिफेंट। तो ऐसे ये टॉयज़ रखे हुए हैं। तो ये टॉयज़ जो वहाँ पर रैक में रखे हुए हैं, सेल्फ में रखे हुए हैं ये टॉयज़, वो इन लोगों ने एक एरे से रिप्रेजेंट कर दिए हैं, ठीक है, जिसमें कि एक टाइप ऑफ टॉय एक लेटर बताता है, और अगर दूसरा डिफरेंट टाइप ऑफ टॉय है तो वो अलग लेटर से हम लोग रिप्रेजेंट कर रहे हैं, बी से कर रहे हैं, ठीक है। कार को हमेशा जब भी कार आएगी तो उसको ए से करेंगे, जहाँ जहाँ भी कार आएगी उसको ए से करेंगे, और दूसरा जैसे एलिफेंट आ रहा है तो उसको बी चूज़ कर लिया उसके लिए, तो जब भी एलिफेंट आएगा उसको हम लोग फिर से बी से ही रिप्रेजेंट करेंगे।
आ रही बात समझ में? तो ये तो हो गया हम लोग को कि ये हमारे पास क्या है, एरे ऑफ टॉयज। तो अब देख लेते हैं कि हम लोग को आउटपुट में क्या देना है। तो इनपुट तो हम लोगों ने देख लिया कि इनपुट में हम लोगों को एक स्ट्रिंग दे रखी होगी A B A C C A B. अब आउटपुट में ये स्ट्रिंग क्या बता रही है हम लोगों को, एरे ऑफ टॉयज। अब आउटपुट में हम लोगों को ध्यान देना है कि वो दो जो कंडीशन थी मम्मी जी की, वो दोनों कंडीशन का रिस्पेक्ट करते हुए कि लाइन से खिलौने लेने और मैक्सिमम दो टाइप के ही टॉयज़ होने चाहिए। तो इन दोनों कंडीशन का रिस्पेक्ट करते हुए हमको क्या करना है, हमको मैक्सिमम नंबर ऑफ टॉयज़ जॉन को देने हैं। आ रही बात समझ में? तो आखिर में आउटपुट में हम लोगों को क्या प्रिंट कराना है, एक नंबर। वो नंबर क्या बताएगा, वो बताएगा मैक्सिमम नंबर ऑफ टॉयज़ जो हम लोगों ने जॉन को दिए। और इन दोनों कंडीशन का रिस्पेक्ट करते हुए हमें लाइन से उठाए और मैक्सिमम दो नंबर ऑफ टॉयज़ ही हमने, दो टाइप ऑफ टॉयज़ ही हमने जॉन को दिए हैं। I hope ये सब तो क्लियर हो गया अब, ठीक है। आउटपुट में एक नंबर देना है और इनपुट हम लोगों को एक स्ट्रिंग के फॉर्म में दे रखा है जो कि एरे ऑफ टॉय होगा। अब, अब तुम समझो, अब तुम सोच रहे हो कि ये सब तो ठीक है, ये सब तो ठीक है, पर ये सब sliding window में क्या कर रहा है, है ना। तो अगर कुछ होशियार लोग हो गए तो उनके अब तक समझ में आ चुका होगा, और जो लोग को समझ में नहीं आया तो चिंता मत करो, तुम भी होशियार बन जाओगे, है ना। तो देखो यार, अभी हम लोग को एरे क्या दे रखा है, एरे दे रखा है, एरे कह रहा हूँ, स्ट्रिंग दे रखी है A B A C C A B, ऐसा कुछ दे रखा है, है ना। और मम्मी जी की कंडीशन क्या थी, मम्मी जी की कंडीशन थी कि भाई लाइन से उठाओ, है ना, और मैक्सिमम दो टाइप ऑफ टॉय ही रखो बैग में, ठीक है। मतलब क्या है कि लाइन से उठाओ। पहली कंडीशन देखते हैं कि इसका मतलब क्या है, हमारे इस गिवन एरे पे क्या होगा, इसका रिजल्ट क्या आएगा, इस कंडीशन का इफेक्ट क्या पड़ेगा, कॉन्सिक्वेंस क्या होगा, है ना। तो देखो, अगर मैंने यहाँ से उठाना शुरू किया तो मैं लाइन से उठाऊंगा, मैं बी उठा सकता हूँ, ठीक है। उसके बाद फिर मैं ए को इंक्लूड करूँगा, ठीक है। फिर मैं सी को इंक्लूड नहीं कर पाऊँगा, क्यों? क्योंकि मम्मी जी ने क्या बोला था, मैक्सिमम दो टाइप ऑफ खिलौने ही उठा सकते हो। मतलब क्या है कि यहाँ पे एक टाइप तो बी हो गया, दूसरा टाइप ए हो गया, और तीसरा टाइप सी हो गया। तो अगर मैं यहाँ से शुरू करूँगा तो मुझे यहाँ पर ख़त्म करना पड़ेगा। ये बात समझ में आ रही है? मतलब क्या है कि मैं बस मैक्सिमम ये दो खिलौने उठा के जॉन को दे सकता हूँ कि भाई जॉन ले जाओ, पर जॉन हैप्पी नहीं होगा इसमें। क्यों? क्योंकि तुमने केवल दो ही खिलौने दिए उसको। और देखते हैं क्या कर सकते हैं, स्ट्रिंग लिख लेते हैं फिर से, A B A C C A B. Let's say मैंने स्टार्ट यहाँ से करा तो मैंने एक खिलौना ये उठाया, मैं हमेशा लाइन से उठाऊंगा, तो मैंने यहाँ से स्टार्ट कराया तो फिर मैं कोई भी खिलौना स्किप नहीं कर सकता। तो मैंने बी यहाँ से उठाया, फिर मैंने ए यहाँ से उठाया। अभी तक देख रहे हो एक खिलौना क्या है, ए, उसकी क्वांटिटी कितनी है दो, दूसरा टाइप क्या है बी, उसकी क्वांटिटी कितनी है एक। अब मैंने ये खिलौने उठा लिए, अब मैं सी को इंक्लूड नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि जैसे मैं सी को इंक्लूड करूँगा तो मेरे पास तीन टाइप के खिलौने आ जाएंगे।
आ रही बात समझ में? तो भाई मैं यहाँ तक नहीं आ सकता, मैं केवल यहाँ से शुरू करूँगा। अगर मैं ए से, तो मैं इस वाले ए तक आ सकता हूँ। तो इस केस में मैं जॉन को मैं तीन खिलौने दे सकता हूँ कि भाई ए टाइप के दो दे सकता हूँ, बी टाइप का एक दे सकता हूँ। अब क्या इससे भी बेटर कर सकते हैं, तो देख लेते हैं। एक बार फिर से लिख देता हूँ string A B A C C A B. अब देखो अगर मैं यहाँ से स्टार्ट करता हूँ तो मैं ए को इंक्लूड कर लिया, फिर मैं लाइन से जाऊँगा, है ना, मम्मी जी की कंडीशन थी कि भाई लाइन से जाना है, तो मैंने ए लिया, फिर मैंने सी लिया, ठीक है, ए लिया, एक टाइप का खिलौना ए हो गया, क्वांटिटी वन है, सी लिया, क्वांटिटी वन है, फिर मैंने एक और सी लिया, ठीक है, कोई बात नहीं, क्वांटिटी टू हो गई, पर खिलौने के टाइप कितने हैं अभी तक दो ही हैं। फिर मैंने एक और ए लिया, बढ़िया, क्वांटिटी इसकी भी दो हो गई, पर टाइप ऑफ टॉयज़ कितने हैं, टाइप ऑफ टॉयज़ अभी भी टू हैं। फिर मैं बी को इंक्लूड नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि जैसे बी को इंक्लूड करूंगा तो टाइप ऑफ टॉयज़ कितने हो जाएंगे, थ्री। पर मम्मी जी ने क्या बोला था कि भाई दो टाइप के खिलौने से ज़्यादा नहीं ले सकते, तो बी को इंक्लूड नहीं करेंगे। तो अगर मैं यहाँ से स्टार्ट करूँ ए से और इस वाले ए तक जाऊँ तो मैं कितने टॉयज़ दे सकता हूँ जॉन को, फोर। एक तो मैं ए टाइप के दो दे दूंगा और सी टाइप के दो टॉयज़ दे सकता हूँ, तो जॉन थोड़ा ज़्यादा खुश हो जाएगा कि मेरे को चार खिलौने मिल गए, है ना। तो हम लोग को यही निकालना है कि यार बस ये जो नंबर ऑफ टॉयज़ निकालने हैं कि मैं जॉन को मैक्सिमाइज़ करके कितने दे सकूं और इन दोनों कंडीशंस का रिस्पेक्ट करते हुए, ठीक है, इनको ब्रेक नहीं करना है। अब क्या तुमने कुछ नोटिस करा कि इसमें sliding window हम लोग कैसे लगा सकते हैं? नहीं किया तो अभी ये देखो, स्ट्रिंग में हम लोग को क्या दे रखा है, A B A C C A B. अब पहली कंडीशन क्या है, पहली कंडीशन मम्मी जी ने बोला कि भाई लाइन से उठाने हैं खिलौने। लाइन से उठाने से क्या मतलब है कि कॉन्टीन्यूस मैनर में उठाना है। कॉन्टीन्यूस मैनर में उठाने से क्या मतलब है, हम लोग को एक स्ट्रिंग दे रखी है और हम लोगों को इस स्ट्रिंग के अंदर से कॉन्टीन्यूस सेलेक्ट करना है। मतलब क्या है, इस इस स्ट्रिंग के अंदर से हम लोगों को सब स्ट्रिंग सेलेक्ट करनी है। ये बात समझ में आ गई। तो तुम सोच रहे होगे ना कि sliding window कैसे लगेगा भाई, sliding window की आइडेंटिफिकेशन तो हम लोगों ने क्या पढ़ा था कि स्ट्रिंग का क्वेश्चन होगा, सब स्ट्रिंग या फिर subarray, स्ट्रिंग या एरे का क्वेश्चन होगा, सब स्ट्रिंग या subarray पूछा होगा और के वगैरह दे रखा होगा, नहीं दे रखा होगा तो कुछ कंडीशन दे रखी होगी और हम लोग को ये के जो होता है विंडो साइज उसको मैक्सिमाइज करना होगा, राइट। पर इसमें तो तुम सोच रहे होगे यार इसमें तो जॉन दे रखा है, उसकी मम्मी दे रखी है, इसमें कहाँ से sliding window लग रहा है। तो अभी हम लोग वो डिड्यूस कर रहे हैं इसको कि कैसे इसमें sliding window लगेगा। तो देखो ये बात समझ में आ गई कि हम लोग को स्ट्रिंग का क्वेश्चन दे रखा था, ये तो समझ में आ रहा है ना कि और इनपुट में स्ट्रिंग है। फिर हम लोग को ये समझ में आ रहा है कि भाई लाइन से पिक करना है, इसका मतलब क्या है, स्ट्रिंग के अंदर से कॉन्टीन्यूस निकालना है। स्ट्रिंग के अंदर से कुछ भी तुम कॉन्टीन्यूस निकालोगे तो वो क्या निकलेगी, सब स्ट्रिंग। तो स्ट्रिंग का क्वेश्चन है, ठीक है, सब स्ट्रिंग के बारे में बातें हो रही हैं, हाँ हो रही है। अब इसकी सेकंड कंडीशन क्या थी मम्मी जी की, कि भाई मैक्सिमम तुम्हें क्या करना है, दो टाइप ऑफ टॉयस लेने हैं।
मतलब क्या है, और तुम्हें और क्या करना है, और जॉन को तुम्हें मैक्सिमम नंबर ऑफ टॉयज देने हैं। आ रही बात समझ में? तो यार पहली कंडीशन को तो हम लोगों ने एक्सप्लोर कर लिया और उससे हमारे पास क्या रिजल्ट आया कि यार हम लोगों को एक सब स्ट्रिंग पूछी हुई है। अब मैं एक बार स्ट्रिंग फिर से लिख लेता हूँ। स्ट्रिंग क्या थी, A B A C C A B. तो पहली कंडीशन से हम लोग को ये समझ में आया कि हम लोगों को इससे एक स्ट्रिंग चूज़ करनी पड़ेगी, हम लोगों को सब स्ट्रिंग चूज़ करनी पड़ेगी, सॉरी हम लोगों को एक इससे सब स्ट्रिंग चूज़ करनी पड़ेगी। और सेकंड कंडीशन क्या थी कि जो टाइप ऑफ टॉयज़ है ना, टाइप ऑफ टॉयज़ वो दो से ज़्यादा नहीं होने चाहिए। इसका मतलब क्या है कि अगर मैं इस स्ट्रिंग के अंदर से कोई भी सब, आ, कोई भी सब स्ट्रिंग चूज़ करता हूँ, ठीक है, तो मान लो अगर इसमें ए आया है तो अब ए कितनी बार भी आ सकता है, उससे मुझे कोई मतलब नहीं है। फिर इसमें सी आया है तो सी कितनी बार भी आ सकता है, उससे मुझे कोई मतलब नहीं है। पर उसके बाद इसमें कोई और करेक्टर नहीं आना चाहिए। मतलब क्या है, अगर मैं सब स्ट्रिंग लूँ, जैसे कि मैंने ए सी सी ए लिया और इसको मैं काउंट करूँ और मैप में डालूँ, जैसे हम लोग पहले कर रहे थे, मतलब ए को डाला, ए का काउंट वन है, फिर सी आया तो सी का काउंट भी वन है, फिर सी एक और आया तो सी का काउंट हम लोगों ने टू कर दिया, फिर ए आया तो ए का काउंट हम लोगों ने टू कर दिया। पर एट द लास्ट ये जो मैप का साइज है, वो मैप का साइज क्या होना चाहिए, मैप का साइज कभी टू से ज़्यादा इंक्रीज नहीं होना चाहिए, क्योंकि हम लोग मैक्सिमम कितने नंबर ऑफ टॉयज रख सकते हैं, दो। तो बेसिकली हम लोगों को क्या करना है कि हम लोगों को इस स्ट्रिंग में से जो हम लोग स्ट्रिंग दे रखी है A B A C C A B, इसमें से कोई भी एक ऐसी सब स्ट्रिंग उठानी है जिसमें कि maximum number of unique character कितने हो, दो। यूनिक कैरेक्टर क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि यूनिक कैरेक्टर ही बता रहे हैं कि टाइप ऑफ टॉयज कितने हैं। जैसे कि यहाँ देखा ना मैप में, यहाँ पर यूनिक कैरेक्टर कितना है, एक ये हो गया, एक टाइप ये हो गया, उसकी क्वांटिटी कितनी भी हो सकती है। और दूसरा यूनिक कैरेक्टर क्या हो गया, सी हो गया, उसकी क्वांटिटी कितनी भी हो सकती है, पर यूनिक टाइप जो है वो हम लोग दो ही ले सकते हैं टॉयज़ के। तो बेसिकली हम लोगों को एक एरे दे रखा है A B A C C A B, और इसकी एरे के अंदर से हम लोगों को कुछ subarray चूज़ करने हैं। एक एरे कुछ बड़ा हो सकता है, कुछ थोड़ा छोटा हो सकता है, कुछ बहुत ज़्यादा बड़ा हो सकता है, कुछ एरे चूज़ करने हैं। पर इन सब एरो की प्रॉपर्टी क्या होनी चाहिए कि नंबर ऑफ यूनिक कैरेक्टर की इसमें भी दो होने चाहिए, नंबर ऑफ यूनिक कैरेक्टर इसमें भी दो होने चाहिए और इसमें भी दो होने चाहिए। यूनिक कैरेक्टर क्यों बोल रहा हूँ वो समझ में आ गया ना, क्योंकि यूनिक कैरेक्टर ही बता रहा है type. Number of unique character is equal to number of types of toys in the bag. ये बात समझ में आ गई। अब हम लोग को एक बार ये सारे ऐसे एरे आ जाएं तो हम लोग को क्या करना है, बेसिकली जॉन को क्या देना है, हम लोग को मैक्सिमम टॉयज देने हैं ना, मैक्सिमम नंबर ऑफ टॉयज। तो हम लोगों को इन सब एरे में से वो एरे चाहिए जो कि लार्जेस्ट हो, जो कि लार्जेस्ट हो। आ रही बात समझ में? बेसिकली लार्जेस्ट एरे नहीं रिटर्न कराना है, उसका नंबर ऑफ एलिमेंट्स रिटर्न कराने हैं, तो आखिर में काउंट रिटर्न कराना है। तो क्या हम लोग कुछ ऐसा प्रॉब्लम पहले सॉल्व कर चुके हैं?
मैंने प्रॉब्लम को एकदम रिड्यूस कर दिया। पहले हम लोगों को क्या दे रखा था कि ये एरे है, जल्दी से रिकैप कर लेते हैं और तुम्हें समझ में आ ही जाएगा कि हम पहले क्या दे रखा था कि यार एक एरे है, इसमें टॉयस दे रखे हैं और इसकी मम्मी ने बोला कि भाई टॉयस उठाने तो लाइन से उठाओ, बीच में जा जाके नहीं उठाओ कि ये उठा लिया वो उठा लिया, लाइन से उठाओ और यहाँ कहीं रुक जाओ, है ना। दूसरी कंडीशन क्या बोली इसकी मम्मी ने कि यार मैक्सिमम जो टाइप ऑफ टॉयस है वो तुम दो रख सकते हो। तो हम लोग को ये समझ में आ गया कि लाइन से उठाना इसका मतलब क्या है, इस स्ट्रिंग के अंदर से हम लोगों को सब स्ट्रिंग निकालनी है। और टाइप ऑफ टॉयस दो होने चाहिए, इसका मतलब क्या है, नंबर ऑफ यूनिक कैरेक्टर जो हम लोग सब स्ट्रिंग चूज कर रहे हैं उसके अंदर दो होने चाहिए। और इस जॉन को हम लोगों को मैक्सिमाइज करना है, बेसिकली जॉन के लिए हम लोगों को मैक्सिमम नंबर ऑफ टॉयज निकाल के देना है। इसका मतलब क्या है कि यार हम लोग को लार्जेस्ट सब स्ट्रिंग चूज करनी है। तो ये कुल मिला के प्रॉब्लम रिड्यूस किस में हो गई, ये प्रॉब्लम रिड्यूस हो गई, लार्जेस्ट सब स्ट्रिंग चाहिए, राइट, लार्जेस्ट, क्योंकि जॉन को भाई सबसे ज़्यादा खिलौने चाहिए, तो हम लोग को लार्जेस्ट और सब स्ट्रिंग निकालनी है। ये कहाँ से पता चला, ये पहली कंडीशन से पता चला, क्योंकि इनकी मम्मी जी ने बोला भाई कि लाइन से उठाना है, तो हम लोग को सब स्ट्रिंग निकालनी है। तो लार्जेस्ट सब स्ट्रिंग आ गया पहली कंडीशन से, क्योंकि लाइन से उठाना है। फिर मैक्सिमम क्या बोला, नंबर ऑफ टॉयज कितने होने चाहिए, दो टाइप ऑफ टॉय होने चाहिए, मैक्सिमम दो टाइप ऑफ टॉय होने चाहिए। ये कैसे पता चलेगा, ये पता चल जाएगा बेसिकली ये जो सब स्ट्रिंग चूज करी है इसमें नंबर ऑफ यूनिक कैरेक्टर कितने हैं, और यूनिक कैरेक्टर कितने होने चाहिए, दो होने चाहिए। तो हम लोगों का प्रॉब्लम किस में रिड्यूस हो गया, लार्जेस्ट सब स्ट्रिंग निकालनी है with unique character is equal to two. I hope समझ में आ गया होगा। अब क्या हम लोग कुछ ऐसी प्रॉब्लम कर चुके हैं? बिल्कुल कर चुके हैं। हम लोग पहले एक प्रॉब्लम कर चुके हैं, largest sub string with number of unique character कितने होने चाहिए, के। अब यहाँ पर खाली के इज इक्वल टू टू दे रखा है। आ रही बात समझ में? ये जो हम लोगों ने पहले एक प्रॉब्लम सॉल्व कर चुके हैं ना, लार्जेस्ट सब स्ट्रिंग निकालनी थी जिसमें कि number of unique character के थे, वो के हम लोगों को पहले इनपुट से लेना पड़ता था, सी I N input करना पड़ता, इनपुट में लेना पड़ता, क्योंकि इनपुट में अलग अलग के दे रखे हो सकते थे, चार दे रखा हो सकता था, पाँच दे रखा हो सकता था, पर यहाँ पर वो के फिक्स कर दिया इन लोगों ने, क्योंकि इनकी मम्मी ने बोला कि मैक्सिमम दो टाइप ऑफ टॉयज उठा सकते हो। तो बेसिकली ये प्रॉब्लम रिड्यूस हो गई, largest sub string with unique character K is equal to two. I hope समझ में आ गया होगा, और इसका कोड तो हम लोग कर ही चुके हैं। तो यार काफ़ी ईजी प्रॉब्लम थी, है ना, पर यहाँ पर कुछ पॉइंट्स याद रखो। पहला पॉइंट कि यहाँ पर चैलेंज ये नहीं था कि इसको कैसे सॉल्व करें, है ना, ये चैलेंज नहीं था। यहाँ पर चैलेंज ये था कि इसको कैसे आइडेंटिफाई करें कि इसमें कौन सा एल्गो या डेटा स्ट्रक्चर लगेगा। यहाँ पर मेन चैलेंज ये था कि इसको आइडेंटिफाई करना कि इसमें sliding window लगेगा। अब तुम सोच रहे होगे यार नहीं इतना टफ तो नहीं लगा मुझे, क्यों नहीं लगा? क्योंकि हम लोग लाइन से sliding window की ही प्रॉब्लम कर रहे हैं, राइट। हम लोगों को पता है कि हम लोग गुफा में जा रहे हैं, हम लोगों को पता है कि यार यहाँ पर बियर्स रहते हैं, है ना, यहाँ पर भालू रहते हैं। तो जब कोई भी जानवर निकल के आएगा तुम पहले ही बोल दोगे इसमें तो भालू होगा, ये तो भालू ही है जानवर।
अब जब ये प्रॉब्लम स्टेटमेंट तुम्हारे इंटरव्यू में आएगी ना, तो अलग अलग जानवर होंगे यहाँ, मतलब अलग अलग प्रॉब्लम्स होंगी, फिर तुम्हें पहचानना मुश्किल पड़ जाएगा कि कौन सी वाली भालू है। यहाँ तो सारे भालू थे, यहाँ पर सारे ही सारे हम लोग sliding window से ही कर रहे थे ना, तो तुम्हें पता है यार इसमें भी sliding window लगेगा ही लगेगा। पर ये टिपिकल जब पड़ जाता है जब इंटरव्यू में तुम्हारे पास कई सारे प्रॉब्लम्स आ जाएंगे और तब तुम्हें पहचानना इसमें मुश्किल पड़ जाएगा कि यार इसमें कौन सा डेटा स्ट्रक्चर लगेगा, समझ रहे हो। अच्छा, सेकंड पॉइंट, ऐसी प्रॉब्लम ये लोग क्यों देते हैं? क्योंकि सिंपल प्रॉब्लम दे सकते थे ये लोग कि एरे निकाल लो और हम लोगों को इसमें से नंबर ऑफ यूनिक कैरेक्टर की सब स्ट्रिंग चाहिए लार्जेस्ट, जिसमें कि नंबर ऑफ यूनिक कैरेक्टर्स दो हों। पर ये लोग ऐसी प्रॉब्लम इसलिए देते हैं ताकि लोगों को मज़ा आए, हम लोगों को मज़ा आए प्रॉब्लम करने में कि यार ये सब जो sliding window वगैरह हम लोग पढ़ाए हैं ये सब वाकई में रियल वर्ल्ड में भी लग सकता है, समझ रहे हो। इसकी एप्लीकेशन देख रहे हो, अगर उस बंदे को, जॉन को sliding window नहीं आती तो वो अपने लिए maximum number of toys pick नहीं कर पाता, राइट। जिसको sliding window आती होगी वो यहाँ पर maximum number of toys pick कर सकता है। हालांकि काफ़ी लेम एप्लीकेशन थी, पर इन लोगों ने कोशिश करी ये लोग दिखाएं कि कैसे हम लोग sliding window असलियत में रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम में लगा सकते हैं। और तीसरी चीज़, ऐसी प्रॉब्लम भी काफ़ी प्रैक्टिस करो जिसमें ऐसी स्टोरी वगैरह दे रखी है, क्योंकि जब इंटरव्यू में ऐसी स्टोरी वाली प्रॉब्लम आएगी ना, सीधे सीधे दे रखा है तो, तो ठीक है, समझ में आ जाएगा एरे का क्वेश्चन है, ये है वो है। पर जब स्टोरी वाली प्रॉब्लम आती है ना तो ये एक कवर, कवर टाइप हो जाता है, समझ रहे हो। ये प्रॉब्लम हमारी एक्चुअल, और इसके ऊपर इन लोगों ने रैपर टाइप चढ़ा देते हैं, तो ये रैपर को हम लोगों को इसको डिस्ट्रॉय करना पड़ता है और अंदर आके ये प्रॉब्लम देखनी पड़ती है कि एक्चुअल में प्रॉब्लम है क्या। तो ये तुम्हारा माइंड थोड़ा इसके लिए शार्प करना पड़ेगा, और ये केवल शार्प होगा जितना मर्जी तुम प्रैक्टिस कर पाओ उतनी मर्जी प्रैक्टिस करो। तो यार इसके नोट्स वगैरह तो मिल जाएंगे तुम्हें पैट्रियन पे, कोर्स तो हम लोगों ने पहले वाला करा था फिर के कैरेक्टर वाला, वही के इज इक्वल टू टू कर देना चल जाएगा, पर वो भी मैं पैट्रियन पे डाल दूंगा। चलो थैंक्स, बाय।